Hello everyone, welcome to TargetIIM. कुछ दिन पहले से हमने Self-study series start किया था, उसमें ऑलरेडी तीन वीडियोस अपलोडेड है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दिया है, वहां से आप उन वीडियोस को चेक कर सकते हो। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Quantitative Aptitude के बारे में, और कंप्लीट इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे कि सिलेबस इसका क्या होने वाला है और किन बुक से आपको इसे प्रिपेयर करना है और आपकी डेली टारगेट्स क्या होगी, फाइनली क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं, ये सारी चीजें हम देखने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियोस आपके मिस ना हो। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज क्या है, QA का सिलेबस। जब आप QA के सिलेबस को देखोगे, पांच मेन कैटेगरी में इसे हम डिवाइड कर सकते हैं। एक तो है arithmetic, फिर आता है Algebra, Geometry, नंबर सिस्टम और मॉडर्न मैथ। सबसे पहले इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में देखने से पहले आपको एक चीज समझना है, नंबर सिस्टम से क्वेश्चंस कहीं ना कहीं हर साल दो से तीन बनते हैं और मॉडर्न मैथ से भी क्वेश्चंस कहीं ना कहीं दो से तीन क्वेश्चंस बन सकते हैं। और आपको यहाँ पे ध्यान में क्या रखना है, अगर आप CAT का पेपर देखते आ रहे हो, पैटर्न ना कोविड से पहले तीन घंटे का था और जब से कोविड आया है कहीं ना कहीं दो घंटे के पैटर्न्स में कन्वर्ट हो चुका है। जब तीन घंटे की पेपर आती है तो दो से तीन क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर दो घंटे का क्वेश्चन आता है तो कहीं ना कहीं एक से दो ही क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसका मतलब क्या है, बाकी के सारे क्वेश्चंस कहीं ना कहीं सिर्फ इन्हीं तीन कैटेगरी से आने वाले हैं, ना कि इन दोनों से। ये मैं सारी चीजें आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जब आप preparation स्टार्ट करोगे QA का और कोई भी बुक उठाओगे तो सबसे पहला टॉपिक वहां पे नंबर सिस्टम होता है। तो सारे बच्चे क्या करते हैं, कहीं ना कहीं नंबर सिस्टम से स्टार्ट करते हैं। नंबर सिस्टम देखो एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, उसमें बहुत सारे थ्योरम्स आते हैं, प्रॉपर्टीज आते हैं। तो जब आप उसे करते बैठोगे तो कहीं ना कहीं बहुत टाइम वेस्ट आप कर दोगे वहां पे। और एक रीजन भी है नंबर सिस्टम स्टार्ट करने का। बहुत लोगों को लगता है कि बेसिक होता है तो स्टार्ट करने के लिए कहते हैं, पर उसकी कॉम्प्लेक्सिटी बहुत लोगों को पता नहीं है। तो अननेसेसरी अपना टाइम वेस्ट मत करना नंबर सिस्टम से स्टार्ट करते हुए। अगर मेरा मानो तो आपको कहीं ना कहीं क्या करना है, arithmetic से स्टार्ट करना है, क्योंकि ये बहुत ही रिलेटेबल टॉपिक है। टेंथ तक जो आपने चीजें पढ़ी है वही आने वाला है, वही परसेंटेज होगा, प्रॉफिट एंड लॉस होगा, एस आई सी आई होने वाला है, तो सारी चीजें आपको ऑलरेडी पता है। तो इसीलिए arithmetic से स्टार्ट करो और उसके बाद Algebra, Geometry, जिस ऑर्डर में यहाँ पे लिखा गया इसी ऑर्डर को फॉलो करो। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसके सोर्सेस और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह क्या होने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज आती है सोर्सेस। सोर्सेस में आपको क्या करना है, कोई भी स्टैंडर्ड बुक उठाओ। स्टैंडर्ड बुक में क्या होता है, कोई भी बुक जब उठाते हो तीन लेवल आती है वहां पे, level one, level two, level three. नाम अलग अलग हो सकता है, शायद basic question, moderate question, difficult question ऐसे दे सकते हैं, पर अल्टीमेटली कोई भी बुक जब उठाते हो तीन ही लेवल उसके अंदर होने वाले हैं। अभी के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ दो लेवल तक ही अपने आप को लिमिटेड रखना है, क्योंकि थर्ड लेवल कहीं ना कहीं CAT से बहुत ज्यादा हो जाता है, आपको अभी के लिए उसे नेग्लेक्ट करना है। सिर्फ दो लेवल तक अपने आप को लिमिटेड रखो।
नेक्स्ट चीज जो है previous year papers and mocks, इसको अभी के लिए मत करना। जब आपका कंप्लीट सिलेबस खत्म हो जाता है उसके बाद जब हम मॉक स्टार्ट करेंगे तब आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर पेपर्स का पैटर्न और मॉक्स वगैरह देख सकते हो। अभी के लिए इसे नहीं करना है आपको। उसके बाद क्या होगा, जब डेली टारगेट्स की बात आती है, कोई भी चैप्टर जब आप उठाते हो कहीं ना कहीं थर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चंस करने की ट्राई करो। इतने ज्यादा क्वेश्चंस इसीलिए मैं बता रहा हूं आपको क्योंकि लेवल वन के क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं। उसके बाद लेवल टू में आपको थोड़ी सी डिफिकल्टी लेवल लग सकती है, पर लेवल वन खत्म करते करते आपको अंडरस्टैंडिंग आ जाएगा कि किस तरह से सॉल्व करना होता है। तो लेवल टू में अपने आप आप ना ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। तो डेली टारगेट कहीं ना कहीं थर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चन रखा करो। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, क्या क्या पॉइंट्स आपको ध्यान में रखनी है। एक चीज समझो, यहाँ पे आपको एक सेपरेट हंड्रेड पेजेस का एक बुक बनाना पड़ेगा जहां पे आप सिर्फ फॉर्मूलाज लिखा करोगे सारे कैटेगरी से। वो arithmetic से हो सकता है, Algebra से हो सकता है, Geometry से हो सकता है, it doesn't matter, पर सारे फॉर्मूलाज आप एक बुक में कलेक्ट करके रखोगे। ये सिर्फ फॉर्मूला के लिए होगा, इसके अलावा उसके अंदर कुछ भी मत लिखना। उसके बाद जब पर्टिकुलर चैप्टर्स को आप स्टार्ट करने वाले हो, जैसे परसेंटेजेस हो गया या प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, आपको क्या करना है, एक अलग से नोटबुक बनाना पड़ेगा। अगर मेरा मानो तो arithmetic के लिए अलग, Algebra के लिए अलग और Geometry के लिए, इस तरह से अलग अलग सेक्शन के लिए अलग अलग नोट्स बनाओ ताकि वो सब कुछ एक ऑर्गेनाइज्ड वे में रेडी हो जाए। अब हम नोट्स किस लिए बना रहे हैं और किस तरह से आपको बनाना पड़ेगा, एक चीज समझो, हम नोट्स बना लें ताकि हम रिविजन कर पाए। अगर आप LRDI और VARC की बात करते हो, वहां पे ज्यादातर नोट्स बनाने के लिए कुछ होता नहीं है। आप चीजों को प्रैक्टिस करोगे, उसमें इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश करोगे। पर QA में क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे चैप्टर्स हैं, बहुत सारे फॉर्मूलाज और पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होंगे, इसीलिए यहाँ पे टाइम टू टाइम रिवीजन की बहुत नीड होती है। अगर आप रिवीजन नहीं करते हो तो आप क्या करोगे, जो प्रीवियस आपने चैप्टर्स किए हैं वो भूलते चले जाओगे। इसीलिए आपको क्या करना है, नोट्स प्रिपेयर करने। और नोट्स भी किस तरह से प्रिपेयर करोगे, जैसे अगर मैं एग्जांपल लूं, अगर आप परसेंटेज से स्टार्ट कर रहे हो, आप क्या करोगे, परसेंटेज में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है फ्रैक्शन टू परसेंटेज कन्वर्शन। जैसे one by two is equal to fifty percent होता है, one by three equal to thirty three point three three percentage होता है। तो ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो आप पहले नोट्स में लिखोगे। उसके बाद आप क्या करोगे, सारे फॉर्मूलाज जो परसेंटेज में आते हैं उसको लिखोगे। लिखने के बाद जब आप कोई भी बुक उठाते हो, उस बुक में वर्कड एग्जाम्पल्स होते हैं। कोई भी बुक उठाना स्टैंडर्ड बुक्स में, उसमें आपको क्या करना है, बैठ के सारे वर्कड एग्जाम्पल्स को देखने हैं ताकि आप पैटर्न को समझ पाओ। उसमें जो यूनिक पैटर्न्स मिलते हैं या फिर अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, वो क्वेश्चंस विथ आंसर्स अपने नोट्स में लिखो। लिखने के बाद क्या हो जाएगा, सारी चीजें आपको पता चल गई, आपको फ्रैक्शन टू परसेंटेज कन्वर्शन पता चल गया, आपको फॉर्मूलाज पता चल चुकी है और आपको कुछ अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस भी आपने लिख के रखा है। अब आपको क्या करना है, लेवल वन से क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करना है। लेवल वन में क्या होगा, बहुत सारी क्वेश्चंस को आप कर पाओगे, पर कुछ क्वेश्चंस में आपको दिक्कत आने वाली है, वो क्वेश्चंस थोड़े से यूनिक होंगे, तो उनको क्या करो, बुक में ही टिक डाल के रखो कि ताकि आप ना उसे रिविजिट कर पाओ। अगर आप उनका नोट्स भी बनाना चाहते हो तो अपने नोट्स में क्वेश्चन विद आंसर्स वो भी लिख के रखना। फाइनली इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये जो सारी सिलेबस है आपको कहीं ना कहीं जुलाई तक खत्म करना है, इससे ज्यादा आप टाइम नहीं ले सकते, क्योंकि आप अभी जान में ही प्रिपरेशंस कर रहे हो। पूरा CAT का सिलेबस कहीं ना कहीं खत्म करने के लिए सिक्स टू सेवन मंथ्स लेता है, उससे ज्यादा नहीं लेना चाहिए। तो जुलाई तक इसे खत्म कर लेना। वर्स्ट केस सिनेरियो में मान के चलना अगर आपका जुलाई तक खत्म नहीं हो रहा तो कितना आपको कवर करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया था, कहीं ना कहीं वर्स्ट केस सिनेरियो में आपको एटलीस्ट ये चार टॉपिक्स को आपको कवर करने हैं। वर्स्ट केस सिनेरियो में इसको आप लीव कर सकते हो ताकि आप बाद में कवर कर पाओ, या फिर इससे कम तो पॉसिबल नहीं है बेटा। सिक्स टू सेवन मंथ्स बहुत ज्यादा टाइम होता है, अगर आपके पास टाइम है तो पूरा सिलेबस कवर कर लो। उसके बाद क्या होता है, एक बारी जुलाई में अगर आपका सिलेबस खत्म हो जाता है उसके बाद हम मॉक्स देना स्टार्ट करेंगे। तो जब आप मॉक्स दोगे तब आप क्या कर सकते हो, थोड़ा बहुत ना ये रिवीजन पे ला सकते हो, और लेवल थ्री अगर आप करना चाहते हो तो लेवल थ्री कर सकते हो। साथ ही साथ आपके पास प्रीवियस ईयर के पेपर्स होंगे, अगर आपके पास प्रीवियस ईयर के मॉक्स हैं तो वो भी आप ना वहां से भी आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर सकते हो। तो ऐसे इस तरह से आपको क्या करना है, QA की प्रिपरेशन करना है। हम क्या करने वाले हैं, जो नेक्स्ट कोई अपकमिंग वीडियो आएगा, क्योंकि मैंने अभी सारी चीजें कवर कर ली है, मैंने बताया आपको VARC का प्रिपरेशन कैसे करना है, LRDI और QA का, सबकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी मैंने आपको बता दी है। तो अपकमिंग वीडियो में हम क्या देखेंगे कि एक रफ टाइम टेबल, ऐसा नहीं कि वही चीज आपको फॉलो करना पड़ेगा, हम डिस्कस करेंगे कि रफ टाइम टेबल आप किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हो ताकि सारी सिलेबस जुलाई तक खत्म हो जाए, ये हम देखेंगे। साथ ही साथ जब सेल्फ स्टडी कर रहे होते हो कुछ मिस्टेक्स आप करने वाले हो, तो मिस्टेक्स क्या है वो सारी चीजों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे ताकि आपका कहीं पे भी टाइम वेस्ट ना हो। तो उसके लिए भी आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करके रखना है, ठीक है। फाइनली अगर आपका कोई भी डाउट है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर देना, हम डिस्कस कर लेंगे। और कोई भी फ्यूचर अपडेट के लिए इस इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो करो। अगर आप मेल सेंड करना चाहते हो तो आप यहाँ पे मुझे मेल सेंड कर सकते हो। अगर आप हमारे कोर्सेज चेक करना चाहते हो तो आपको इस वेबसाइट को विजिट करना पड़ेगा। यहाँ पे डेमो लेक्चर्स भी अपलोडेड हैं, तो आप वहाँ पे सिर्फ साइन अप करके फ्री में डेमो लेक्चर्स देख सकते हो। अगर आपको कोर्सेज पसंद आते हैं तो वहाँ पे कोर्सेज भी आप खरीद सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।